तो अभी हमने इस उदाहरण के जरिए जड़त्व आघूर्ण पर द्रव्यमान के वितरण के प्रभाव को समझा और इसी कॉन्सेप्ट से जुड़े हमारे डेली लाइफ में और भी एप्लीकेशंस हैं, पर उन एप्लीकेशंस को समझने से पहले हम किसी घूमते हुए वस्तु की गतिज ऊर्जा के बारे में चर्चा करते हैं। यदि वस्तु सिर्फ गति कर रहा है तो उसमें जो संचित ऊर्जा है उसे हम गतिज ऊर्जा के नाम से जानते हैं। लेकिन अगर वस्तु घूर्णी गति कर रहा है, अपने ही अक्ष पर घूम रहा है, तो इस गतिज ऊर्जा को मोर स्पेसिफिकली हम घूर्णी गतिज ऊर्जा यानी कि रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी के नाम से जानते हैं। अभी रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का समीकरण क्या होगा, ये किन-किन कारकों पे निर्भर करेगा, इसे हम डिराइव करके देखते हैं। मान लीजिए हमने एक वस्तु लिया है और इसमें n कण है जिनके द्रव्यमान को मैंने m1, m2, m3 and so on करके दर्शाया है, और यहाँ पर एक घूर्णन अक्ष लिया है x, x डैश, और m1, m2, m3 कणों की दूरी इस घूर्णन अक्ष से, अ, क्रमशः r1, r2, r3 इस प्रकार ली गई है। अब जब ये वस्तु अपने अक्ष पर घूर्णी गति करेगा, रोटेट करेगा, उस समय हम देखते हैं कि हर कण का वेग अलग-अलग होगा। ये घूम रहा है, इसका रेखीय वेग हम देखें तो सभी कण का अलग-अलग हो गया, क्योंकि कण की स्थिति के हिसाब से इनमें जो डायरेक्शन होगी वेग की वो डिफरेंट होगी, इसीलिए हम यहाँ पर सभी का वेग अलग-अलग ले रहे हैं। मान लीजिए m1 का वेग हमने v1 लिया है, m2 का v2 लिया और इसी प्रकार हमने n कणों के वेग को दर्शाया है। तो जब हम इसके गतिज ऊर्जा की बात करें तो गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, हाफ एम वी स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पर n कण है तो सभी कणों की गतिज ऊर्जा को हम यहाँ पर प्लस करते जाएँगे, मतलब ऐड करते जाएँगे, क्योंकि पूरे वस्तु की गतिज ऊर्जा का मान हमको निकालना है तो हर कण की गतिज ऊर्जा के मान को निकाल कर सबका योग करना होगा। तो, अ, काइनेटिक एनर्जी जिसको मैं ई के से रिप्रेजेंट कर रही हूँ, तो ये हो जाएगा half M one V one square plus half M two V two square and so on. और हम जानते हैं रेखीय वेग और कोणीय वेग में क्या संबंध होता है। V बराबर आर ओमेगा होता है, जहां आर घूर्णन अक्ष से दूरी होती है कण की। तो हम यहाँ पर V बराबर आर ओमेगा कॉन्सेप्ट सभी में यूज करेंगे और इस प्रकार लिखेंगे half M one R one omega square plus half M two R two omega square and so on. बच्चों, जब वस्तु रोटेट कर रही है यानी कि घूर्णी गति कर रही है, तो यहाँ पे उसकी एक निश्चित कोणीय वेग होगा। मतलब एक हम ऐसे वस्तु को यहाँ पर ले रहे हैं जो एक नियत कोणीय वेग से गति कर रही है, तो कोणीय वेग तो हर कण के लिए एक समान होगा, लेकिन इनका रेखीय वेग अलग-अलग होगा। इसलिए जब हम इसको कोणीय वेग के रूप में रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो सभी जगह ओमेगा लिखा है, क्योंकि वस्तु एक नियत कोणीय वेग से घूर्णी गति कर रही है। अब यहाँ पर हम देखें, स्क्वायर करेंगे तो ये आर का भी स्क्वायर होगा, ओमेगा का भी स्क्वायर होगा और ये प्रत्येक टर्म में होगा। तो यहाँ से हम हर टर्म से ओमेगा स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं, तो हमें मिलेगा one by two. One by two भी सभी टर्म में कॉमन है, उसे भी हम कॉमन ले लेते हैं, तो ये one by two omega square common निकल गया। ब्रैकेट के अंदर हम देखें तो M one R one square plus M two R two square और इस प्रकार ये आगे बढ़ेगा और इस तरीके से एम आर स्क्वायर का ये सबमेशन हो जाएगा सभी कणों के लिए। तो हम इसको सबमेशन के रूप में लिखेंगे, ई के बराबर one by two omega square summation of M I R I square, जहाँ आई का मान एक से लेकर एन तक होगा। अब ये जो एक्सप्रेशन है ये जड़त्व आघूर्ण के लिए दिया जाता है, तो हम इसके जगह पर जड़त्व आघूर्ण लिख देंगे, तो ई के बराबर हो जाएगा हाफ ओमेगा स्क्वायर आई। तो इस प्रकार घूर्णी गतिज ऊर्जा का सूत्र होता है हाफ जड़त्व आघूर्ण इनटू कोणीय वेग का वर्ग। और ये जो एक्सप्रेशन आया है ये कोई आ, दिखने में तो आपको नया दिख रहा है, लेकिन ये उसी कॉन्सेप्ट पर आधारित है। जैसे कि हम गतिज ऊर्जा के लिए समीकरण लिखते हैं, गतिज ऊर्जा होती है हाफ एम वी स्क्वायर, जहां एम वस्तु का द्रव्यमान होता है और वी वस्तु का रेखीय वेग। तो हम द्रव्यमान के जगह जड़त्व आघूर्ण शब्द इस्तेमाल करते हैं। एक्चुअली जड़त्व शब्द का जो संबंध है वो द्रव्यमान से होता है, तो रेखीय गति के लिए हम जड़त्व शब्द का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि उसके द्रव्यमान को लेते हैं। लेकिन जब हम घूर्णी गति की बात करते हैं तो जड़त्व आघूर्ण शब्द इस्तेमाल करते हैं, इसलिए यहाँ एम के स्थान पर हमने आई लिखा है और रेखीय वेग के स्थान पर घूर्णी गति में हम कोणीय वेग शब्द इस्तेमाल करते हैं, इसलिए यहाँ पर कोणीय वेग ओमेगा आ गया। तो सूत्र को यदि कंपेयर करें तो एग्जैक्टली वही है, बस यहाँ पे नोटेशंस चेंज हो गए क्योंकि हम रेखीय गति से कोणीय गति की ओर चल रहे हैं। तो इस प्रकार आप बच्चों मैं बार बार कहती हूँ कि आप जब भी, भी घूर्णी गति में एक्सप्रेशंस लिखेंगे तो उसको रेखीय गति से कंपेयर करें, तो एक्सप्रेशंस में नोटेशंस चेंज होंगे, पर जो बेसिक कॉन्सेप्ट होगा जो रेखीय गति के लिए हम अप्लाई कर रहे थे वो पूरा घूर्णी गति के लिए भी एप्लीकेबल होगा। तो इस प्रकार रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होगा हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। और इस प्रकार हम देखें तो गतिज ऊर्जा का संबंध जड़त्व आघूर्ण से है, मतलब कितने कोणीय वेग से घूम रहा है वो तो उस पर तो निर्भर कर ही रहा है, पर इसका संबंध जड़त्व आघूर्ण से भी है। तो जिस वस्तु का जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा उसकी गतिज ऊर्जा भी अधिक होगी।
तो इस प्रकार गतिज ऊर्जा के कॉन्सेप्ट को समझने के बाद हम जड़त्व आघूर्ण का डेली लाइफ एप्लीकेशन देखते हैं। हम लोग जानते हैं कि इंजन में एक शाफ्ट होता है और इस शाफ्ट में एक बड़ा सा पहिया लगा होता है जो कि बाकी पहियों को घुमाता है या फिर उससे जुड़े और कोई सी पुर्जे को घुमाने का काम करता है। तो इस शाफ्ट को तो हम लोग किसी जरिए से घुमा रहे हैं, शाफ्ट तो किसी आ, आ, माध्यम से घूम रहा है, लेकिन ये जो शाफ्ट घूमता है इसमें जो रोटेशनल है वो आ, एक समान नहीं होती, कभी तेज रहता है कभी धीमा रहता है। इस प्रकार इस शाफ्ट में जो रोटेशन है वो एक समान नहीं रहेगा। लेकिन हमको जिस पहिए को घुमाना है या फिर जिस उपकरण को आगे घुमाना है उसका हमको एक समान वेग चाहिए होता है। इसीलिए हम लोग ये शाफ्ट से जुड़ा वाला पहिए को बहुत बड़ा चुनते हैं और ये पहिया इस प्रकार डिजाइन किया जाता है कि इसका अधिकतम द्रव्यमान इसके किनारों पर ही होता है, यानी इसकी परिधि पर होता है, रिम पर या निम पर कहते हैं हम। तो इस प्रकार का जो पहिया होता है जिसका पूरा द्रव्यमान या फिर मैक्सिमम द्रव्यमान इसके कॉर्नर पर ही, इसके किनारों पर ही सिचुएटेड रहता है, इसे हम एक स्पेशल नाम से पुकारते हैं, इसे हम फ्लाई व्हील कहते हैं। व्हील यानी कि पहिया और फ्लाई मतलब उड़ना, तो इसका मतलब ये उड़ने वाला पहिया नहीं है, इसका नाम फ्लाई व्हील है और हिंदी में इसे हम गतिपालक पहिया कहते हैं। तो गतिपालक पहिया एक ऐसा पहिया होता है जो एक निश्चित गतिज ऊर्जा से गति कर सकता है, मतलब इसके कोणीय वेग में परिवर्तन नहीं होता, इसका कोणीय वेग एक समान ही रहता है। तो ये निश्चित वेग से किस प्रकार गति करेगा? शाफ्ट की तो जो कोणीय वेग है वो तो चेंज हो रहा है, कभी धीरे हो रहा है कभी तेज हो रहा है, लेकिन ये गति पालक व्हील का कोणीय वेग वो एक समान रहता है। एक्चुअली इसलिए रहता है ये क्योंकि हमने जाना था कि यदि रिम्स पर द्रव्यमान अधिक होगा तो उस समय उसको घुमाने के लिए तो अधिक बल आघूर्ण की आवश्यकता होगी, लेकिन उसका जड़त्व आघूर्ण अधिक होने के कारण वो देर तक घूमेगा, या फिर एक बार उसमें जो गतिज ऊर्जा आ जाती है वो गतिज ऊर्जा इतनी सफिशिएंट होती है कि यदि शाफ्ट में गति कम भी हो जाए तो वो उस पहिए को उसी कोणीय वेग से घुमा सकती है। इस प्रकार इस इंजन से जुड़े हुए उपकरण या उसके से जुड़े हुए पहिए या इसके पुर्जे वो एक समान कोणीय वेग से गति कर सकते हैं। इसी प्रकार बच्चों आपने साइकिल के पहिए को भी देखा होगा। चाहे हम साइकिल के पहिए की बात करें या गाड़ी के पहिए की, तो हम देखते हैं कि इसका मैक्सिमम जो द्रव्यमान है वो उसके रिम पर ही रहता है और सपोर्ट के लिए इसको स्पोक्स की सहायता से जोड़ा जाता है। तो इस तरह से जो व्यवस्था की जाती है उसके आधार पर इन पहियों का जड़त्व आघूर्ण बढ़ जाता है और जड़त्व आघूर्ण बढ़ जाने के कारण हम देखते हैं कि इसकी गतिज ऊर्जा भी बढ़ जाती है और यूं कहें तो इन पहियों को अधिक गतिज ऊर्जा से चलाया जा सकता है। अगर इसी के स्थान पर हम एक धातु की प्लेट काट के लगा दें या फिर वो पुराने बैलगाड़ियों के चक्के हम देखें जो लकड़ी के बने होते थे, उसमें एक लकड़ी की ही पूरी चकती काट के लगा दें तो इनकी गतिज ऊर्जा अधिक नहीं होगी। या फिर उसे उसी कोणीय वेग से चलाने के लिए बहुत अधिक बल आघूर्ण की आवश्यकता होगी। तो इसी कारण हम पहिए में जो मैक्सिमम द्रव्यमान है उसके रिम्स पर लेते हैं। आपने छोटे बच्चों के खिलौनों को भी देखा होगा, उनके पास एक खिलौना होता है जिसको हम पीछे रिवर्स खींचते हैं तो वो आगे की ओर भागता है और हम देखते हैं कि वो बहुत दूर आगे जाता है, फिर थोड़ी देर बाद रुक जाता है। एक्चुअली उसमें रुकने के बहुत सारे कारण रहते हैं, वायु के द्वारा घर्षण होता है, मतलब जो सतह पर चल रहा है उसके द्वारा घर्षण होता है, तो रुकने के कई कारण होते हैं। वहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स, फ्रिक्शनल फोर्स, ये सारे फोर्स कार्य कर रहे होते हैं, लेकिन वो बहुत दूर तक गति कर पाता है, स्पीड से गति कर पाता है। उसका कारण ये है, उन खिलौनों में भी अंदर में गति पालक व्हील यानी कि फ्लाई व्हील लगा होता है और फ्लाई व्हील का कंस्ट्रक्शन हम जान चुके हैं कैसा होता है। तो उसी फ्लाई व्हील के कारण वो एक स्पीड मेंटेन करते हुए आगे बढ़ता है और बहुत दूर तक जा सकता है। और यूँ कहे तो हम थोड़ा रिवर्स करते हैं, लेकिन उसके बाद उसकी गतिज ऊर्जा उससे कहीं अधिक होती है। तो गतिपालक पहिया लगे होने के कारण उसका जड़त्व आघूर्ण बढ़ जाता है और उसी कारण उसको अधिकतम गतिज ऊर्जा प्राप्त होती है। और इसी प्रकार बच्चों हम पृथ्वी को भी देखें तो प्रतिदिन 24 घंटे में अपने अक्ष के परितः एक चक्कर लगा लेती है और यूँ कहें तो उसका कोणीय वेग नियत है। एक्चुअली पृथ्वी में भी मैक्सिमम द्रव्यमान उसके सतह पर ही डिस्ट्रीब्यूटेड है। हम देखते हैं कि जो पर्वत, पहाड़, जो द्रव्यमान है, लोग हैं, जीव जंतु है, वो उसकी सतह पर ही निवास करते हैं। इसलिए हम यूँ कह सकते हैं कि पृथ्वी का द्रव्यमान उसकी परिधि पर ही या फिर कह सकते हैं उसकी सतह पर ही सबसे अधिक है और इसीलिए पृथ्वी का जड़त्व आघूर्ण भी अधिक होगा। और जब उसका जड़त्व आघूर्ण अधिक है तो वो नियत गतिज ऊर्जा से घूम सकती है और इसी कारण वो प्रतिदिन 24 घंटे में ही यानी कि एक नियत कोणीय वेग से ही चक्कर लगाते हुए वापस अपने स्थान पर आ जाती है। और इसी प्रकार बच्चों हम अपने आसपास जड़त्व आघूर्ण और उसकी गतिज ऊर्जा से जुड़े हुए कई उदाहरण देखते हैं। तो जब कभी आप इस प्रकार के किसी वस्तु को घूमते हुए देखें तो आप उसमें ज़रूर एनालिसिस करने की कोशिश कीजिए कि इस वस्तु का जड़त्व आघूर्ण कैसा होगा, क्या इसका जड़त्व आघूर्ण इसमें जो द्रव्यमान का वितरण है उस पर निर्भर कर रहा है, किस प्रकार निर्भर कर रहा है। यदि इसका द्रव्यमान डिफरेंट तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड होता तो क्या ये इसी कोणीय वेग से घूम पाता। और इस प्रकार के कई प्रश्न आप अपने दिमाग में उठाइए और इन प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए आप अपने टीचर से, अपने दोस्तों से ज़रूर चर्चा करिए। लेकिन जब हम अपने आसपास की चीज़ों को देखते हैं तो ऐसे घूमते हुए वस्तुएँ भी नजर आती हैं जो अपने अक्ष में भी घूम रही हैं, साथ-साथ वो आगे भी बढ़ रही है। इसका मतलब वो स्थानांतरी गति भी कर रही है और घूर्णी गति भी कर रही है, यानी कि ट्रांसलेशनल मोशन और ROTATIONAL MOTION दोनों एक साथ हो रहे हैं। और जब ऐसे वस्तुओं की बात करें जो कि दोनों ही मोशन एक साथ कर रहे हों, उस समय यदि हम जड़त्व आघूर्ण या फिर गतिज ऊर्जा की चर्चा करते हैं तो इसको कैलकुलेट करना थोड़ा सा हमारे लिए कठिन हो जाता है, कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, क्योंकि वस्तु अपने अक्ष पे भी घूम रहा है, साथ-साथ आगे भी बढ़ रहा है। तो इस कॉम्प्लिकेशंस को दूर करने के लिए हम एक और कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करते हैं। इसे हम कहते हैं रेडियस ऑफ गायरेशन, यानी कि घूर्णन त्रिज्या। घूर्णन त्रिज्या क्या होती है, इसको समझने के लिए मान लीजिए हम यहाँ पर एक वस्तु ले रहे हैं जो कि इस, अ, एक्स एक्स डैश अक्ष के परितः घूर्णी गति कर रही है। अब इस वस्तु का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना हो तो हम इस वस्तु के अंदर मौजूद प्रत्येक कण के जड़त्व आघूर्ण को निकालेंगे और उसके बाद सबका योग करेंगे, जैसा कि हम पहले भी करते आए हैं। यदि वस्तु में एक दो कण हुए तो इसे ज्ञात करना आसान होता है, लेकिन वस्तु में कणों की संख्या बहुत अधिक हुई तो ये काम थोड़ा हमारे लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। एक एक कण का जड़त्व आघूर्ण निकालो, फिर उसके बाद सबको ऐड करो, तो यहाँ पर हमें थोड़ी कठिनाई होती है। और यदि ये वस्तु घूर्णी गति के साथ साथ स्थानांतरी गति भी कर रहा हो तो हमारी कठिनाई और बढ़ जाती है। तो इस कॉम्प्लिकेशंस को दूर करने के लिए हम इस वस्तु के अंदर एक बिंदु ले लेते हैं, और ऐसा बिंदु जहाँ पर पूरे वस्तु के द्रव्यमान को केंद्रित माना जा सकता है, यानी कि यह बिंदु द्रव्यमान केंद्र होगा। बच्चों, द्रव्यमान केंद्र के बारे में हमने इस पाठ के शुरुआत में भी चर्चा की थी। द्रव्यमान केंद्र एक ऐसा केंद्र होता है किसी वस्तु के अंदर जहां पर उस वस्तु का पूरा द्रव्यमान उस बिंदु पर केंद्रित माना जा सकता है। अब हमने जड़त्व आघूर्ण निकालने के लिए पहले वाला तरीका अपनाया था, यानी कि हर कण के जड़त्व आघूर्ण को ज्ञात करेंगे, उसके बाद ऐड करेंगे। पर अब हम क्या करेंगे, जितना भी जड़त्व आघूर्ण आ रहा हो, यदि हम ऐसा बिंदु ले रहे हैं इस वस्तु के अंदर जहां पर पूरा द्रव्यमान को केंद्रित मान लिए और उसके बाद इस, अ, बिंदु की दूरी हम घूर्णन अक्ष से मान लीजिए के ले रहे हैं, और इस बिंदु के आधार पर यदि हम जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करते हैं, जहां पर अभी पूरे वस्तु का द्रव्यमान m है और वो इसी बिंदु पर ही केंद्रित है, तो इस बिंदु के आधार पर जो जड़त्व आघूर्ण होगा वो उस पूरे वस्तु के जड़त्व आघूर्ण के बराबर होगा।
तो इस बिंदु की घूर्णन अक्ष से दूरी, जिसे हमने k लिखा है, ये कहलाती है घूर्णन त्रिज्या, जिसे हम रेडियस ऑफ गायरेशन कहते हैं। यानी कि अब मैं जड़त्व आघूर्ण का सूत्र लिखूं तो ये I बराबर होगा m के स्क्वायर। जड़त्व आघूर्ण का फॉर्मूला होता है द्रव्यमान इंटू घूर्णन अक्ष से दूरी का वर्ग। तो घूर्णन अक्ष से दूरी k थी, पूरे वस्तु का द्रव्यमान m है और ये पूरा द्रव्यमान केवल इसी बिंदु पर ही केंद्रित मान रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ पे फॉर्मूला लिखेंगे I बराबर m के स्क्वायर, जहां पर I ये पूरे वस्तु का जड़त्व आघूर्ण है। और इस प्रकार इस सूत्र से हम घूर्णन त्रिज्या की परिभाषा दे सकते हैं। इस सूत्र के अनुसार घूर्णन त्रिज्या वह दूरी होती है जिसके वर्ग से हम द्रव्यमान को गुणा करते हैं तो जड़त्व आघूर्ण प्राप्त होता है। और इस सूत्र के आधार पर हम घूर्णन त्रिज्या को कुछ इस प्रकार भी परिभाषित कर सकते हैं। घूर्णन त्रिज्या द्रव्यमान केंद्र के घूर्णन अक्ष से वह दूरी होती है जिसके वर्ग के साथ वस्तु के संपूर्ण द्रव्यमान को गुणा करने पर वस्तु का जड़त्व आघूर्ण प्राप्त होता है। तो इस प्रकार इस सूत्र से हम देखें तो जड़त्व आघूर्ण बराबर होगा द्रव्यमान इंटू घूर्णन त्रिज्या का वर्ग। और यहाँ से हम घूर्णन त्रिज्या के लिए आगे सूत्र निकालने का प्रयास करें तो ये हो जाएगा के स्क्वायर बराबर आई अपॉन एम और के बराबर होगा root under I upon M. ये घूर्णन त्रिज्या का सूत्र है। यदि घूर्णन त्रिज्या को परिभाषित करें, किसी वस्तु के जड़त्व आघूर्ण और उसके द्रव्यमान के अनुपात का वर्गमूल होती है और इसी आधार पर हम इस घूर्णन त्रिज्या का मात्रक भी ज्ञात कर सकते हैं। यदि हम जड़त्व आघूर्ण का मात्रक देखें तो ये होता है केजी मीटर स्क्वायर और द्रव्यमान का मात्रक केजी, केजी से केजी कैंसिल हो जाएगा तो आपको मिलेगा रूट अंडर एम स्क्वायर यानी कि एम। तो घूर्णन त्रिज्या का मात्रक होगा मीटर। वैसे भी घूर्णन त्रिज्या ये घूर्णन अक्ष से द्रव्यमान केंद्र की दूरी है और दूरी को हम किससे नापते हैं, मीटर में। तो यानी कि इस घूर्णन त्रिज्या का मात्रक मीटर होगा और इसे विमी सूत्र के रूप में लिखें तो होगा M zero L T zero. अब इस घूर्णन त्रिज्या पे थोड़ी हम और चर्चा करते हैं। जो पहले कॉन्सेप्ट हमारे दिमाग में है उसके आधार पर हम घूर्णन त्रिज्या की एक और परिभाषा ज्ञात करने का प्रयास करेंगे। यदि हमको इस पूरे वस्तु का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना हो तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि हर कण के जड़त्व आघूर्ण को निकाल के उसका योग करना पड़ेगा। तो I बराबर होगा summation of M I R I square, जहां I का मान एक से लेकर n तक होगा। तो हम लिख सकते हैं I बराबर M one R one square plus M two R two square and so on. पूरा हम इसको n कणों के लिए एलोबरेट कर सकते हैं।
और अभी हमने जाना कि I बराबर m के स्क्वायर करके भी लिख सकते हैं। तो इस प्रकार k square बराबर होगा m one R one square plus m two R two square and so on upon m। और यदि दोनों पक्षों का वर्गमूल लेते हैं, स्क्वायर रूट करते हैं, तो हमें मिलेगा k बराबर root under m one R one square plus M two R M two R two square and so on upon m। यदि सभी कणों का द्रव्यमान हम समान ले रहे हैं, मतलब m1 बराबर m2 बराबर m3 and सबको हमने m ले लिया है, उस कंडीशन में सभी कणों के द्रव्यमान के स्थान पर हम m लिखेंगे और इस तरह से सभी टर्म में m common निकाल लेंगे तो हमें मिलेगा k बराबर रूट अंडर m bracket के अंदर r1 square plus r2 square plus r3 square and so on upon m। ये जो कैपिटल हमने दर्शाया है, ये कैपिटल M पूरे वस्तु का द्रव्यमान है और पूरे वस्तु में n number of कण्स हैं। तो जब हम प्रत्येक कण के द्रव्यमान को n से गुणा कर देंगे तो पूरे वस्तु का द्रव्यमान ज्ञात होगा। इसलिए हम कैपिटल N के स्थान पर n into M लिख सकते हैं। और इस तरह से हम देखें तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से m और m cancel हो जाएंगे और हमें मिलेगा k बराबर root under R one square plus R two square and so on upon n। यहाँ पर आप देख रहे हो R one square plus R two square upon n की है। R one, R two, R three ये सब क्या है? ये किसी भी कण की घूर्णन अक्ष से दूरी है और n इन कणों की संख्या है। यहाँ पर सबको प्लस करके यदि नंबर ऑफ पार्टिकल से डिवाइड कर रहे हैं तो वो इसका माध्य मिलता है। हम एवरेज या माध्य कैसे निकालते हैं? जितने भी ऑब्जेक्ट्स रहते हैं, जितनी भी क्वांटिटीज रहती है, सबको प्लस करके अपॉन नंबर ऑफ क्वांटिटी करते हैं तो हमें माध्य मिलता है। लेकिन यहाँ पर आर का स्क्वायर है, यानी कि हम वर्ग का माध्य ले रहे हैं, तो जितनी भी अक्ष से दूरी है उसका हम वर्ग कर रहे हैं, उसका माध्य ले रहे हैं। उसके बाद साथ में यहाँ पर वर्गमूल भी लगा हुआ है। तो इस प्रकार हम घूर्णन त्रिज्या की एक और परिभाषा दे सकते हैं। ये जो घूर्णन त्रिज्या है, सभी कणों की घूर्णन अक्ष से दूरी के वर्ग माध्य के मूल के बराबर होती है, जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं, या फिर यूं कह सकते हैं सभी आ, कणों की दूरी के वर्ग माध्य मूल के बराबर होती है, जिसको हम इस एक्सप्रेशन द्वारा दर्शाते हैं। और घूर्णन त्रिज्या के इस कॉन्सेप्ट को जानने के बाद हम ऐसी वस्तु के गतिज ऊर्जा का सूत्र ज्ञात कर सकते हैं जो घूर्णी गति भी कर रही हो और साथ-साथ रेखीय गति भी कर रही हो। और इस कंडीशन में जो उस वस्तु की गतिज ऊर्जा होगी वो दोनों प्रकार की गतिज ऊर्जा का योग होगी। मान लीजिए वस्तु की रेखीय गतिज ऊर्जा, इसे हम दर्शाते हैं हाफ एम वी स्क्वायर से, जहां m वस्तु का द्रव्यमान है और v वस्तु का वेग है।
और इसकी घूर्णी गतिज ऊर्जा को हम दर्शा रहे हैं हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, जहां आई वस्तु का जड़त्व आघूर्ण है और ओमेगा वस्तु का कोणीय वेग है। अब इन दोनों को हम जोड़ देते हैं तो वस्तु की टोटल काइनेटिक एनर्जी निकल जाती है। तो हम लिखेंगे ई टी बराबर half I omega square plus half M V square. अब आ, इस v को हम ओमेगा के टर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हम जानते हैं v equal to omega R होता है, तो हम लिखेंगे E T equal to one by two I omega square plus one by two M omega R का होल स्क्वायर, और ई टी इक्वल टू होगा हाफ, इन दोनों टर्म में ओमेगा स्क्वायर कॉमन लेने पर हमें मिलेगा I plus M R square एक ब्रैकेट के अंदर। और अभी हमने घूर्णन त्रिज्या के कॉन्सेप्ट से ये जाना कि जड़त्व आघूर्ण को इस प्रकार भी लिखा जा सकता है I equal to M K square. तो आई के स्थान पर अब मैं यही लिखने वाली हूँ, जहां पर के वस्तु की घूर्णन त्रिज्या है। तो ई टी बराबर हो जाएगा हाफ ओमेगा स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर M K square plus M R square. और यहाँ पर हम देखें तो एम दोनों टर्म में कॉमन है तो इसे भी कॉमन ले लेते हैं, बाहर निकाल देते हैं ब्रैकेट के। तो ये होगा one by two M omega square bracket के अंदर K square plus R square. यदि इस ब्रैकेट के अंदर वाले टर्म से मैं आर स्क्वायर कॉमन लूं तो ये समीकरण कुछ इस प्रकार बनेगा, E T equal to one by two M omega square R square. अब पहले वाले टर्म में तो आर स्क्वायर है नहीं, यहाँ पे केवल के स्क्वायर है, तो हम यहाँ पर आर स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे, तो ये होगा K square upon R square plus, अब दूसरे टर्म से हमने आर स्क्वायर कॉमन ले लिया तो यहाँ बचेगा वन। तो इस प्रकार यदि हम इसको और सिंप्लीफाई करें, क्योंकि हम जानते हैं v equal to omega R होता है, तो ये ओमेगा और आर के स्थान पर हम v लिख सकते हैं, तो ई टी बराबर होगा one by two M V square bracket के अंदर K square upon R square plus one. यहाँ पे हमने आ, ये पूरा सिंप्लीफिकेशन इसलिए किया क्योंकि हम इस समीकरण को एक ज्ञात समीकरण के रूप में देखना चाह रहे थे। और हम जब गतिज ऊर्जा का सूत्र रिकॉल करते हैं तो हमारे दिमाग में एक ही फॉर्मूला आता है, काइनेटिक एनर्जी बराबर हाफ एम वी स्क्वायर. तो बस उसी रूप में कन्वर्ट करने के लिए, एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लाने के लिए इतना सारा सिंप्लीफिकेशन किया गया ताकि ये जो फॉर्मूला आपको दिख रहा है वो कुछ नया सा ना लगे, बल्कि आपने जो गतिज ऊर्जा का सूत्र पढ़ा है उसी के आधार पर ही इसको आसानी से याद किया जा सके। अब बच्चों, जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करने के लिए हमारे पास और भी प्रमेय है जिसके आधार पर हम किसी भी वस्तु का किसी घूर्णन अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण ज्ञात कर सकते हैं। तो सबसे पहला प्रमेय है योग का प्रमेय, जिसके बारे में हम चर्चा करते आ ही रहे हैं कि यदि किसी वस्तु का किसी अक्ष के परितः हमको जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है तो हम प्रत्येक कण के जड़त्व आघूर्ण का मान ज्ञात करेंगे और उसे जोड़ते जाएँगे तो हमें पूरे वस्तु का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात हो जाएगा। तो इस प्रकार यदि एक वस्तु है और मान लीजिए एक अक्ष है जिसके परितः हमको जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है तो उसमें जितने भी कण होंगे उसका जड़त्व आघूर्ण पहले निकालना पड़ेगा। और कण का जड़त्व आघूर्ण कैसे निकालते हैं हम? वही फॉर्मूला लगाकर एम आर स्क्वायर, यानी कि कण का द्रव्यमान को घूर्णन अक्ष से दूरी के वर्ग के साथ गुणा करेंगे और इस प्रकार प्रत्येक कण का जड़त्व आघूर्ण निकालेंगे। मान लीजिए यहाँ पर n कण है और जड़त्व आघूर्ण I1, I2, I3 and so on n कणों का दिया जा रहा है, तो योग के प्रमेय के अनुसार इस पूरे वस्तु का जड़त्व आघूर्ण I बराबर होगा I1 plus I2 plus I3 and so on. किसी भी वस्तु के किसी घूर्णन अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करने के लिए अगला प्रमेय है समांतर अक्ष का प्रमेय, जिसे हम पैरेलल एक्सिस थ्योरम भी कहते हैं। जैसा कि बच्चों नाम से समझ में आ रहा है, पैरेलल एक्सिस समांतर अक्ष, यानी कि यहाँ पर दो अक्ष होंगे और वो दोनों अक्ष एक दूसरे के समांतर होंगे और उसके आधार पर ही यहाँ पर किसी पिंड का जड़त्व आघूर्ण कैलकुलेट किया जाएगा। अब ये दोनों अक्ष कौन-कौन से होंगे, आइए इसे हम चित्र में देखते हैं। मान लीजिए ये एक सिस्टम है, एक पिंड है जिसका आपको जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है। इस पिंड का द्रव्यमान हमने m लिया है और इस पूरे m द्रव्य वाले पिंड का जड़त्व आघूर्ण हमको इस अक्ष के परितः ज्ञात करना है, जिसे हम ए बी से दर्शा रहे हैं। अब इसे ज्ञात करने के लिए समांतर अक्ष प्रमेय के अनुसार हमें एक और अक्ष लेना पड़ेगा जो कि इस पूरे पिंड के सेंटर ऑफ मास से गुजर रहा होगा, साथ-साथ इस अक्ष के समांतर भी होगा। तो ये अक्ष सी एम एक ऐसा अक्ष है जो कि इसके सेंटर ऑफ मास से भी गुजर रहा है और इस अक्ष ए बी के भी समानांतर है। मान लीजिए इन दोनों अक्षों के बीच की दूरी ए है, तो समांतर अक्ष प्रमेय के अनुसार इस पूरे पिंड का जड़त्व आघूर्ण I बराबर होगा I C M plus M A square, जहां आई सी एम इस पूरे पिंड का जड़त्व आघूर्ण है इस द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाले अक्ष के परितः। एम तो इस पूरे पिंड का द्रव्यमान था और ए इन दोनों अक्षों के बीच की दूरी है। पर यह सूत्र आया कहाँ से? इस सूत्र की व्युत्पत्ति के लिए हम इस पिंड में एक, अ, पी बिंदु पर कण लेते हैं जिसका द्रव्यमान m है। वैसे तो ये सिस्टम, ये वस्तु बहुत सारे कणों से मिलकर बना है। मान लीजिए सारे कणों का द्रव्यमान हम m लेते हैं।
और इस P बिंदु की इस द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाले अक्ष से दूरी x है। तो इस कण की इस अक्ष AB से दूरी a plus S होगी। अब इस कण का इस अक्ष AB के परितः यदि हमको जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना हो तो हम इस जड़त्व आघूर्ण का सूत्र लगाएंगे। सूत्र अनुसार I बराबर होता है एम आर स्क्वायर, जहां r घूर्णन अक्ष से दूरी होती है। तो यहाँ इस कण का द्रव्यमान तो m है, पर इसकी इस अक्ष AB से दूरी a plus x होगी। तो हम इस कण का जड़त्व आघूर्ण लिखेंगे m into A plus x का स्क्वायर। अब हमको इस पूरे पिंड का जड़त्व आघूर्ण निकालना है इस घूर्णन अक्ष AB के परितः। तो हम इस पिंड को ऐसे ही बहुत सारे कणों से मिलकर बना हुआ मान सकते हैं। और जब पूरे पिंड का हमको जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना हो तो सभी कणों के जड़त्व आघूर्ण को हम जोड़ देंगे, योग कर देंगे, यानी कि यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे हम समेशन चिन्ह का। इसलिए पूरे पिंड के जड़त्व आघूर्ण I बराबर हो जाएगा समेशन ऑफ m ब्रैकेट के अंदर a plus x का होल स्क्वायर। यहाँ पर a plus x का होल स्क्वायर है तो फॉर्मूला लगेगा a plus b whole square का। A plus b whole square होता है a square plus two a b plus b square. यहाँ पर भी हम वही फॉर्मूला लगा देंगे तो I बराबर हो जाएगा समेशन ऑफ m ब्रैकेट के अंदर a square plus two a x plus x square. अब इस m को हम तीनों टर्म्स के साथ गुणा कर देते हैं तो हमें मिलेगा I बराबर summation of m a square plus summation of two a x into m plus summation of m x square. अब ये तीनों टर्म्स की वैल्यू यदि हमें प्राप्त हो जाए तो हम इस पूरे पिंड का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात कर सकते हैं इस ए बी अक्ष के परितः। अब पहला टर्म देखते हैं। यहाँ पर ए स्क्वायर कांस्टेंट राशि है क्योंकि ये दोनों अक्षों के बीच की दूरी है और ये नियत रहेगी क्योंकि ये अक्ष ए बी तो फिक्स है जिसके परितः हमको जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है। दूसरा एक्सिस हमने लिया है जो कि इसके द्रव्यमान केंद्र से गुजर रहा है, तो ये दोनों अक्ष फिक्स हैं तो इनके बीच की दूरी भी नियत ही रहेगी। इसे हम समेशन से बाहर कर देते हैं तो हमें मिलेगा I बराबर A square summation of m plus दूसरा टर्म देखते हैं हम, यहाँ पर भी 2a को समेशन से बाहर ले लेते हैं तो 2a summation of m x बचेगा। तीसरा वाला टर्म एज इट इज हम लिखेंगे summation of m x square. अब यहाँ हम देखते हैं समेशन ऑफ m लिख रहे हैं, ऐसे ही n कणों के द्रव्यमान को हम जोड़ रहे हैं और जब पूरे कण के द्रव्यमान को हम जोड़ देंगे तो इस पिंड का द्रव्यमान ज्ञात हो जाता है। इसलिए समेशन ऑफ m बराबर हो जाएगा कैपिटल M, यानी कि पूरे निकाय का द्रव्यमान। तो हम यहाँ पर लिखेंगे I बराबर एम ए स्क्वायर। अब सेकेंड टर्म देखते हैं, यहाँ पर समेशन ऑफ एम एक्स है, यानी कि हम आ, किसी भी कण की इस सेंटर ऑफ मास से दूरी को गुणा कर रहे हैं। अब देखो, सेंटर ऑफ मास एक ऐसा बिंदु होता है किसी भी निकाय के अंदर जहां पर पूरे पिंड का द्रव्यमान केंद्रित होता है, या यूं कहें उस बिंदु से पूरा पिंड संतुलित होता है। मतलब सेंटर ऑफ मास से यदि हम सपोर्ट दें उस पिंड को तो वो पिंड संतुलन की अवस्था में रहता है, यानी कि बैलेंस कंडीशन में रहता है। इसीलिए ये सेंटर ऑफ मास के चारों तरफ जो द्रव्यमान का वितरण होगा वो एक समान होगा, ये बराबर रूप से होगा। तो जब हम ऐसा ही एक द्रव्यमान का कण ले रहे हैं x दूरी पर, तो उसकी विपरीत दिशा पर x दूरी पर भी वही द्रव्यमान का पिंड होगा। यानी एक बार हम x लेंगे तो विपरीत दिशा के लिए माइनस लेंगे, माइनस x लेंगे। और इस प्रकार हर द्रव्यमान केंद्र के एक साइड यदि हमको एक दूरी ले रहे हैं तो उसके विपरीत भी हमको उतनी ही दूरी पर कण प्राप्त होगा। और इस प्रकार हम देखें तो total summation of M x का मान शून्य हो जाएगा, क्योंकि द्रव्यमान केंद्र पर वस्तु संतुलित अवस्था में रहता है। और अगर summation of M x zero होगा तो ये पूरा सेकंड टर्म जीरो हो जाएगा, यहाँ हम जीरो लिख दिए। अब देखते हैं थर्ड टर्म में, थर्ड टर्म में summation of M x square. अब summation of M x square मतलब यहाँ पर हम कण का सेंटर ऑफ मास से दूरी के वर्ग साथ गुणा कर रहे हैं, तो ये बताता है कण का जड़त्व आघूर्ण इस सेंटर ऑफ मास से गुजरने वाले अक्ष के परितः। और हम जब इसको सबमेशन कर रहे हैं यानी कि जोड़ रहे हैं तो पूरे पिंड के लिए निकाल रहे हैं, तो इसलिए हम यहाँ पर लिख सकते हैं आई सी एम, जहाँ आई सी एम पूरे पिंड का जड़त्व आघूर्ण होगा ऐसे अक्ष के परितः जो कि इसके द्रव्यमान केंद्र से गुजर रहा हो। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं I बराबर M A square plus I C M, और यही समांतर अक्ष का प्रमेय है। बच्चों, इस सूत्र के आधार पर एग्जाम में न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी आते हैं, तो चलिए इस सूत्र के आधार पर हम एक न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बनाते हैं।
50 ग्राम द्रव्यमान के एक पिंड का जड़त्व आघूर्ण उसके द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाले अक्ष के परितः 200 ग्राम सेंटीमीटर है। इस अक्ष से 2 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित समांतर अक्ष के परितः पिंड का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात कीजिए। दिया गया है इस प्रश्न में m बराबर 50 ग्राम, a बराबर 2 सेंटीमीटर और ICM बराबर 2 ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर। एक्चुअली इस प्रश्न में हमें ऐसे अक्ष के परितः पिंड का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है जो कि द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाली अक्ष से 2 सेंटीमीटर दूरी पर है और इस द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाली अक्ष के समांतर है। तो चित्र अनुसार यदि हम देखें तो यहाँ पर हम अप्लाई कर सकते हैं समांतर अक्ष के प्रमेय का, और इसलिए I बराबर होगा I C M plus M A square. अब यहाँ मान पुटअप कर देते हैं तो हमें मिलेगा 200 प्लस 50 इंटू टू का स्क्वायर और 200 plus 200 equal to 400 gram centimetre square.
अब अगला प्रमेय है लंब अक्ष का प्रमेय। नाम से समझ में आ रहा है लंब अक्ष मतलब इसमें ऐसे अक्ष लिए जाएँगे जो एक दूसरे से लंबवत हो, यानी कि परपेंडिकुलर हो। इस थ्योरम को हम लोग परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम भी कहते हैं। ये थ्योरम, ये प्रमेय एक समतल पटल पर अप्लाई किया जाता है। जैसे समांतर अक्ष का प्रमेय हम त्रिविमीय वस्तु पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जब हम परपेंडिकुलर अक्ष का प्रमेय लगा रहे हैं तो ये समतल पटल पर होगा, यानी कि ऐसे वस्तु के लिए अप्लाई किया जाएगा जो कि द्विविमीय आकृति के होंगे, एक समतल पर फैले होंगे। इसको समझने के लिए मान लीजिए हम लोग एक, अ, समतल पटल लिए हैं, ये समतल पटल एक्स वाई प्लेन में है। अब इसका घूर्णन अक्ष इस समतल के लंबवत है। यहाँ पर लंब अक्ष का प्रमेय लग रहा है, मतलब यहाँ पर हमको एक ऐसा अक्ष लेना है जो इस समतल पटल के लंबवत हो, तो ये z अक्ष ही होगा। तो ये एक्स वाई प्लेन में रखा हुआ समतल पटल इस z अक्ष के परितः घूर्णी गति करने में समर्थ होगा। अब यहाँ पर यदि हमको लंब अक्ष का प्रमेय लगाना है तो इस प्रमेय के अनुसार आई जेड इस लंब अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण बराबर होगा I X plus I Y के, यानी कि एक्स अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण और वाई अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण के योग के बराबर होगा। अब ये लंब अक्ष के सूत्र की व्युत्पत्ति कैसे हुई, इसको हम चित्र अनुसार समझते हैं। हमने यहाँ पर एक, अ, समतल पटल लिया है। अब मान लीजिए इस समतल पटल पर कोई, अ, कण है जो कि P बिंदु पर स्थित है। इस कण का द्रव्यमान हम m लेते हैं। इस कण का x, y और z अक्ष से दूरी ज्ञात करने के लिए हम इन अक्षों पर लंब खींचेंगे। हम P बिंदु से x अक्ष पे एक लंब खींचते हैं, y अक्ष पे एक लंब खींचते हैं, और ये जो मूल बिंदु से एक पोजीशन वेक्टर बताएँगे वो z अक्ष से इस बिंदु की लंबवत दूरी बताता है। मान लीजिए इस P बिंदु की x अक्ष से दूरी y है, y अक्ष से इस P बिंदु की दूरी x से दर्शाई जा रही है और इस z अक्ष से इस P बिंदु की दूरी r से दर्शाई जा रही है। एक्चुअली हम यहाँ पर दर्शाई जा रही कह रहे हैं, लेकिन हम कोऑर्डिनेट सिस्टम पढ़ते हैं तो यहाँ पर देखिए x, Y, Z three अक्ष। अब यहाँ पर आप ये सोच रहे होंगे कि x अक्ष से दूरी को हमने y लिया है, जबकि y अक्ष से दूरी को हमने x लिया है। तो ये चित्र अनुसार हमने कंसिडर किया है। यदि हम x अक्ष से दूरी निकाल रहे हैं, मतलब x अक्ष पे एक लंब ज्ञात कर रहे हैं और ये लंब हम देखेंगे y अक्ष के समांतर होगा, तो ये y अक्ष में जितना मान होगा उसके बराबर होगा। वैसे ही यदि हम y अक्ष से दूरी ज्ञात कर रहे हैं तो ये दूरी हम देख सकते हैं इस चित्र में कि ये x अक्ष के समांतर है, मतलब ये x coordinate को दर्शा रही है। तो जब हम दूरी की बात कर रहे हैं तो ये P बिंदु के x, y और z coordinate ही हैं जो कि इस चित्र में दर्शाए जा रहे हैं। तो इस प्रकार हम यहाँ पर x, y और r के हिसाब से इस दूरियों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब यहाँ पर m द्रव्यमान का कण जो कि P बिंदु पर स्थित है, इसका x अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण कितना होगा? सूत्र लगाते हैं। सूत्र अनुसार ये द्रव्यमान और अक्ष से दूरी के वर्ग का गुणनफल होगा। द्रव्यमान है m और x अक्ष से दूरी है y, तो ये होगा m y square. अब इस पूरे पटल का x अक्ष के परितः यदि जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करें तो सारे इस प्रकार के कणों का हम सबमिशन करेंगे। तो हम लिख सकते हैं summation of m y square. वैसे y अक्ष के परितः यदि हम इस कण का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करते हैं तो ये होगा एम एक्स स्क्वायर। जबकि पूरे संपूर्ण पटल के लिए हम ज्ञात करें तो हमको इस जड़त्व आघूर्ण का समेशन करना पड़ेगा। तो आई वाई बराबर लिखेंगे summation of m x square. अब यहाँ पर हमें एक समकोण त्रिभुज दिख रहा है पी एम ओ। इस समकोण त्रिभुज में यदि हम पाइथागोरस का प्रमेय लगाते हैं तो ओ पी स्क्वायर बराबर होगा P M square plus O M square. O P यानी ओ से लेकर पी तक की दूरी आर स्क्वायर है, पी एम बराबर है एक्स, जबकि ओ एम बराबर है वाई। तो हम लिखेंगे आर स्क्वायर बराबर x square plus y square. अब इस समीकरण को यदि मैं दोनों पक्षों में एम से गुणा कर दूं तो मुझे मिलेगा एम आर स्क्वायर बराबर m x square plus m y square. और अब दोनों पक्षों का समेशन कर दूं तो मुझे मिलेगा summation of m r square plus summation of m x square plus summation of m y square. अब summation of m r square क्या होगा? ये जेड अक्ष के परितः पूरे पटल का जड़त्व आघूर्ण बताएगा। और इसी तरह हम देख सकते हैं कि हमने लंब अक्ष के प्रमेय के सूत्र की व्युत्पत्ति कर ली। तो इस सूत्र से स्पष्ट है कि ये लंब अक्ष का प्रमेय एक ऐसी वस्तु के लिए एप्लीकेबल है जो द्विविमीय हो। इस वस्तु का जड़त्व आघूर्ण हम ऐसे अक्ष के परितः ज्ञात कर सकते हैं जो इस वस्तु के तल पर लंबवत हो, और यह जड़त्व आघूर्ण का मान ऐसे दो अक्षों के जड़त्व आघूर्ण के योग के बराबर होता है जो इस वस्तु के तल पर स्थित होते हैं। ये एक दूसरे पर लंबवत तो होते ही हैं, साथ-साथ इस घूर्णन अक्ष पर भी लंबवत होते हैं। तो बच्चों, हमने समांतर अक्ष का प्रमेय और लंब अक्ष के प्रमेय के सूत्र की व्युत्पत्ति की। ये दोनों ही सूत्र एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको एग्जाम में इन दोनों प्रमेय के सूत्र के डेरिवेशन पूछे जाते हैं और यदि डेरिवेशन नहीं पूछे गए तो इन सूत्रों पर आधारित आंकिक प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए लंब अक्ष के प्रमेय को अच्छी तरह से समझने के लिए हम इस पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
एक वृत्तीय चकती के केंद्र से गुजरने वाले उसके तल के लंबवत अक्ष के परितः चकती का जड़त्व आघूर्ण 150 ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर है। उसके व्यास के परितः चकती का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात कीजिए। मान लीजिए वृत्तीय चकती का तल एक्स वाई तल है, तब आई जेड बराबर 150 ग्राम सेंटीमीटर होगा, क्योंकि इस चकती के लंबवत अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण 150 ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है और यह लंबवत अक्ष जेड अक्ष होगा, इसलिए हमने यहाँ पर आई जेड लिखा है। यदि किसी व्यास के परितः चकती का जड़त्व आघूर्ण आई हो तो I X plus I Y बराबर आई होगा, क्योंकि यह व्यास एक्स अक्ष से भी होकर गुजर सकता है और वाई अक्ष से भी होकर गुजर सकता है, इसलिए हमने दोनों का मान आई लिया है। अब यहाँ पर हम लंब अक्ष का प्रमेय लगाएंगे, क्योंकि चित्र अनुसार ये अक्ष इन दोनों अक्ष के लंबवत हैं, इसलिए आई जेड बराबर होगा I X plus I Y, और हम लिख सकते हैं 150 बराबर आई प्लस आई और टू आई बराबर 150 और आई बराबर 150 upon two equal to seventy five gram centimetre square.